लगाओगे आप? तो इसलिए मैं प्लान करता था कि बारह घंटे, वैसे चार घंटे और आठ घंटे नींद के, चार घंटे बाकी कामों के और बारह घंटे अपने पास है, बारह घंटे रोज़ पढ़ना है, ज़्यादा नहीं, सोलह सोलह अठारह अठारह घंटे नहीं पढ़ना, सिर्फ बारह घंटे और बाकी चार घंटे फ्रीडम। जब मैं पढ़ता था तब मेरी तो पढ़ाई कभी बहुत अच्छी नहीं चली। मैं पंद्रह दिन का महीने का टारगेट तय करता था कि अगले पंद्रह दिन में मुझे इतना पढ़ना है, इतना सिलेबस कवर करना है, रोज़ाना इतने घंटे पढ़ने हैं। मैं दिन भर मैं कोचिंग जाता नहीं था। हमारे ज़माने में कोचिंग का प्रचलन थोड़ा कम था क्योंकि पैसे नहीं होते थे इतने कि हम कोचिंग कर सकें। तो मैंने एक ही कोचिंग की थी, वो भी दो ढाई महीने तक ही। दो ढाई महीने में हमें कहा कि तुम्हारा कोर्स पूरा हो गया, ओके टाटा बाय बाय, ख़त्म, गया। ठीक है। तो वो एकमात्र कोचिंग की थी, बाकी तो, तो उसके बाद से मेरा कोचिंग से भरोसा उठ गया। मैं यार तो इतने रुपए ले लेते हैं और ढाई महीने चलाते हैं, और ढाई महीने में भी हमारे सर मस्त मौला थे जो कभी पढ़ाते थे और कभी नहीं पढ़ाते थे। सप्ताह में संडे की तो ऑफिशियली छुट्टी होती थी और एक दो छुट्टी वो सर अपनी मर्जी से कर देते थे। तो जाते, और हम भी बच्चे थे, और जो ही हमें वहाँ का मैनेजर कहता कि आज क्लास नहीं होगी तो कि यस, मतलब अजीब है, सारे बच्चे खुश ही होते थे वाह आज आज भी पढ़ना टेंशन में थी। इसलिए बाद में रूम पे ही बैठ के पढ़ते थे। तो रूम पे चौबीस घंटे होते हैं एक दिन में, चौबीस घंटे में से आठ घंटे नींद ले लो, दूसरी कोई जिम्मेदारी नहीं, कहीं इधर उधर नहीं जाना। आठ घंटे नींद ले ली, पीछे बचे सोलह घंटे, सोलह में से चार घंटे आप दूसरे काम में लगा दो, आ, स्नान कर लो, फ्रेश हो जाओ, खाना खा लो, बस यही करना होता था। तो इसमें कितने घंटे लगाओगे आप? तो इसलिए मैं प्लान करता था कि बारह घंटे, वैसे चार घंटे और आठ घंटे नींद के, चार घंटे बाकी कामों के और बारह घंटे अपने पास है, बारह घंटे रोज़ पढ़ना है, ज़्यादा नहीं, सोलह सोलह अठारह अठारह घंटे नहीं पढ़ना, सिर्फ बारह घंटे और बाकी चार घंटे फ्रीडम, आठ घंटे की नींद, क्योंकि आदमी को नींद फुल लेनी चाहिए, जिससे उसका मस्तिष्क थोड़ा अच्छे से काम करे। फिर भी पंद्रह दिन, और मैं रोजाना, मैं बहुत यूँ मंगता था। लोग पैसों का हिसाब ज़्यादा लगाते हैं, आ, मैंने ज़िंदगी में कभी पैसे का हिसाब नहीं लगाया, ना तब लगाया ना आज लगाता हूँ। तब इसलिए नहीं लगाया कि हिसाब लगाने लायक थे ही नहीं। मुश्किल से इधर उधर से घर वालों से या दोस्तों से मांग मूंग के तीन एक हज़ार रुपये इकट्ठे करते थे। तीन में से सीधे सीधे पंद्रह सौ रुपये कमरे के लग जाते थे, पाँच सौ सात सौ रुपये टिफ़िन के लग जाते थे, ले दे के चार सौ पाँच सौ रुपये महीने के होते थे। उसका क्या तो हिसाब लगाना, कौन लेके जा रहा है, कौन से अपने इतने खर्चे हैं, इसलिए मेरे से कभी हिसाब लगता भी नहीं था। और।
पर मैं समय का बहुत हिसाब रखता था। रोज़ाना शाम को लिखता था कि आज एग्जैक्ट कितने घंटे मैंने पढ़ाई की और कितने घंटे बाकी के बर्बाद, बाकी के स्वाभाविक के बर्बाद ही हुए, पर मुझे उस चीज़ का बहुत दुख होता था। पैसे खर्च हो जाते थे अनावश्यक रूप से, मुझे कभी दुख नहीं हुआ, लेकिन समय बर्बाद हो जाता था तो मुझे बहुत दुख होता था कि आज इतना, और रोज़ के समय का हिसाब रखता था और रोज़ दुखी होता था मैं। ऐसे बहुत कम दिन जाते थे, महीने में दो या तीन बार ऐसा होता था कि मैं बारह घंटे या ग्यारह घंटे पढ़ लेता था। दस घंटे से ऊपर जिस दिन पढ़ता था उस दिन मैं बहुत खुश होता था। लेकिन आजकल के बच्चों को देखता हूँ जो पैसे का हिसाब तो मंगतों की तरह पैसे पैसे का हिसाब रखते हैं और समय का कोई हिसाब नहीं रखते। जबकि कायदे से आप लोगों के जीवन में इस समय भी जब आपके पास पैसे नहीं हैं और समय बहुत सारा है, इस समय भी आपके जीवन में पैसे से बहुत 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 ज़्यादा महत्व समय का है। इसलिए प्लीज़ समय का हिसाब बहुत मंगते पने से करो। एक एक मिनट कहीं खर्च करो तो बहुत सोच समझ के करो, ठीक है। और ये कंजूसी ऐसी है कि जिससे अगर आप कंजूस रहोगे तो तुम्हारे अड़ोसियों पड़ोसियों को भी तुमसे कोई शिकायत नहीं होगी। पैसे के मामले में तुम मांगते होगे तो तुम्हारे अड़ोसी पड़ोसी, तुम्हारे दोस्त तुमसे दुखी हो जाएंगे, लेकिन समय के मामले में तुम मांगते हो, समय खर्च नहीं कर रहे हो तो सबको राहत मिलेगी कि ये टाइम नहीं खाएगा, माता नहीं खाएगा। ओके, इसलिए ज़िंदगी में पैसे का हिसाब रहे तो रहे, नहीं रहे तो नहीं रहे, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन समय का हिसाब जरूर रखो। तो मैं रखता था, रोज़ाना शाम को एक डायरी में लिखता था कि आज कितने घंटे पढ़ाई की, सिर्फ घंटे लिख देता था। और जब पंद्रह दिन होते थे, पंद्रह दिन बाद मैं खुद का मूल्यांकन करता था और खुद का मूल्यांकन बहुत क्रूरता से करता था, मैं बहुत मंगतेपने से करता था, बहुत स्ट्रिक्टली करता था, अपने खुद के प्रति क्रूर होता था। और फिर ऐसा लगता था कि मैंने जो टारगेट रखा था कि बारह घंटे का एवरेज निकलना चाहिए, तो वो एवरेज मेरा छः घंटे भी नहीं निकलता था पंद्रह दिन का। सिलेबस जितना टारगेट करता था वो फिफ्टी परसेंट भी सिलेबस कवर नहीं होता था। इसलिए मुझे खुद से बहुत गुस्सा आता था, मैं अपने आप को बहुत कोसता था कि भाई मैं मेरी ज़िंदगी का जो सबसे कीमती समय है, क्योंकि वही समय होता है जो आपका अभी वाला जो समय है, यही समय है जो आपके भविष्य को तय करेगा। बचपन का समय इतना ज़्यादा कीमती नहीं होता है। अब की मेरी लाइफ का जो समय है वो इतना ज़्यादा कीमती नहीं है। अब मैं समय बर्बाद ही करता हूँ।
उतना यूज़ नहीं करता। लेकिन उस समय का समय कीमती था, क्योंकि मैं जहाँ से आ रहा था, आप लोगों की स्थितियाँ तो बहुत बेहतर होगी। मैं जैसी इकोनॉमिक कंडीशन से, जैसे जगह से आ रहा था, वो बहुत वैसी वाली थी कि मुझे किसी भी हालत में बदलाव चाहिए था। मैं उन सब उसी स्थिति में पूरे जीवन को जीने की कल्पना भी नहीं कर सकता था कि मैं जिस जगह इस समय मेरा परिवार है वहाँ रह के मैं पूरी ज़िंदगी जी लूँगा, ऐसा मुझे, मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता था किसी कीमत पर। मुझे मेरे हालात बदलने ही थे, इतनी ज़्यादा मेरे अंदर ये जो है वो ललक थी। तो इसलिए, और वो चीज़ उसी फेज़ में ही हो सकती है, बाद में नहीं, बुढ़ापे की उम्र में नहीं हो सकती और बचपन की उम्र में नहीं हो सकती। तो समय इतना कीमती है, इसलिए मैं सोचता था कि यही समय है जब मैं अपने हालातों को सुधार सकता हूँ, अपने हालातों को अच्छा कर सकता हूँ, और ये सबसे कीमती समय जाया कर रहा हूँ। घर वालों की खरी कमाई का पैसा जो कि उनके पास ऑलरेडी बहुत कम था, जो अपनी आवश्यकताओं को सीमित करके पेट के गांठें दे दे के आ, मुझे भेजते थे, उस पैसे को बर्बाद कर रहा हूँ। और उससे भी बड़ी चीज़ कि मैं उनकी उम्मीदों को बर्बाद कर रहा हूँ, क्योंकि उन सब ने मुझसे उम्मीद बांध रखी थी। परिवार की स्थिति इतनी अच्छी नहीं होने के बावजूद वो दिल खोल के मैं जितने पैसे मांगता था मुझे कभी मना नहीं करते थे। और ये एक अलग बात है कि आ, मैं ज़्यादा मांगता ही नहीं था, क्योंकि मुझे पता था कि वहाँ है नहीं, देंगे कहाँ से वो। जैसे आप में से भी बहुत सारे लोगों के हालात ऐसे होंगे कि घर वाले पैसे देने के लिए तैयार है, लेकिन आपको मांगते हुए शर्म आती है कि उनके पास है ही नहीं, वो करेंगे कैसे, इंतजाम कैसे करेंगे, जो जिस तरीके से करेंगे वो तो अपने को पता है कहाँ से करेंगे, कैसे करेंगे। तो इसलिए, और फिर वो इतना क्यों कर रहे थे, क्योंकि उनको मुझसे बहुत उम्मीदें थी। तो फिर मुझे लगता था कि मैं उनकी उम्मीदों को तोड़ रहा हूँ, ये सबसे बड़ा पाप है। तो इस तरह से मैं अपने आप को कोसता और फिर मैं नया प्रण लेता कि अब गलती हो गई एक बार, आगे से ये गलती नहीं होनी चाहिए और अब मैं पढ़ाई करूंगा मन लगे। मैं इतना सोचता था उस जमाने उस जमाने में बहुत ज़्यादा सोचता था, अब तो मैं कुछ भी नहीं सोचता। जितना पहले मैं मेरे भविष्य को लेके जितना सोचता था, जितना सतर्क था, जितना अनुशासित था, उसकी तुलना में आज तो मैं दो परसेंट भी नहीं हूँ, इतना ज़्यादा उस समय सोचता था। और कोस के, और फिर मैं नया टारगेट तय करता था अगले पंद्रह दिन मैं बहुत मन लगा के पढ़ूंगा और ये जो रिकॉर्ड, ये जो लॉग बैकलॉग है, इसको भी मैं पूरा करूंगा और अगली बार मैं बस एक भी शिकायत नहीं होगी, पंद्रह दिन तक बारह घंटे से कम एक भी दिन नहीं पढ़ूंगा और जो है वो टारगेट जितना तय किया इससे एक्स्ट्रा पढ़ूंगा। और नया प्रण लेके फिर से बैठ जाता था पढ़ने। और ये भी कमिटमेंट करता था खुद से कि अगले पंद्रह दिन में अगर मैं मेरा टारगेट पूरा नहीं करूं।
तो फिर इसका मतलब यह है कि मैं पढ़ने के लिए बना नहीं हूँ, मैं ज़बरदस्ती पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, ईश्वर ने शायद मुझे किसी दूसरे काम के लिए बनाया है, इसलिए अगली बार मैं पढ़ाई छोड़ दूंगा, घर चला जाऊंगा और कुछ नया काम करूंगा। अब घर वालों के पैसे बर्बाद नहीं करूंगा और उनको भी कह दूंगा कि अब मुझसे ज़्यादा उम्मीद रखने की कोशिश मत करो, फालतू में मैं कुछ नहीं कर सकता, ताकि जितना जल्दी उनको पता चलेगा ठीक रहेगा। तो इस तरह से सोच के मैं वापस पढ़ने बैठता था। फिर पंद्रह दिन निकलते थे, वही ढाक के तीन पात, सेम वही छः घंटे का एवरेज निकलता था, सेम वही फिफ्टी परसेंट भी सिलेबस कवर नहीं होता था। फिर मैं रिपीट करता सारी बातें अपने मन के अंदर, खुद को कोसता, धिक्कारता और पढ़ाई छोड़ने के लिए तैयार हो जाता, बोरिया बिस्तर पैक कर लेता कि अब मुझे जाना चाहिए। लेकिन फिर अंदर से एक उम्मीद जाग कि नहीं दिलीप, खुद को एक मौका और दे दे, बस इस बार अगर मैं ऐसा नहीं करूं, इस बार अगर टाइम वेस्ट करूं तो अगली बार पक्का पढ़ाई छोड़ दूं। और फिर वापस नया संकल्प लेके, प्रण लेके फिर बैठता था, बैठता और फिर पंद्रह दिन होते वही ढाक दिन, फिर पढ़ाई नहीं होती। तो पूरा सफर खुद को कोसते हुए, खुद को धिक्कारते हुए, खुद की कमियां निकालते हुए, खुद की पढ़ाई से असंतुष्टि दिखाते हुए निकला पूरा। और फिर जब मैं टूट जाता था तब मैं, मेरे जो दोस्त थे, बहुत अच्छे दोस्त थे, दोस्त के पास जाके अपना रोना रोता था कि यार मेरे साथ तो ये हो रहा है। तो दोस्त मेरे सुर में सुर मिला के कहता सेम here, मेरे साथ भी यही हो रहा है। फिर मैं कहा ये तो निकमा है, किसी पढ़ने वाले दोस्त, और ज़्यादा पढ़ने वाले, और ज़्यादा पढ़ने वाले दोस्त के पास जाके कहता, वो भी यही कहता कि यार हालात तो मेरे भी कुछ ऐसे ही हैं, मेरे से भी अच्छी, उतनी अच्छी पढ़ाई नहीं हो रही है जितनी मैंने सोची थी, टारगेट पूरा नहीं होता। और मैं भी कोशिश करता हूँ कि दिन में एक भी आ, मिनट फालतू में जाया नहीं होना चाहिए, लेकिन मेरा टाइम खराब होता है। तब चारों तरफ देखता था कि सबके हालात ऐसे ही हैं, तो फिर एक हिम्मत मिलती कि जिनके हालात खराब हैं अब अपने हालात सुधारेंगे। तो यूं करते करते, और मेरे जो दोस्त थे जिनके हालात बहुत ख़राब थे और जो कभी अपनी पढ़ाई से संतुष्ट नहीं हो पाए, उनके भी सबके सिलेक्शन हो गए और जीवन में आज सब अब अच्छी जगह है, कामयाब है, सक्सेसफुल है। तो सामान्यतः एक स्टूडेंट की जो लाइफ होती है उसमें यही ईमानदारी पूर्वक जवाब होता है उसकी पढ़ाई बहुत अच्छी नहीं चल रही है। लेकिन आजकल के बच्चों को जब मैं पूछता हूँ पढ़ाई कैसे चल रही है, तब वो कहते हैं बहुत अच्छी चल रही है। तब मन में ख्याल आता है जज साहब कौन है ये लोग?
कहाँ से आते हैं, इनकी पढ़ाई इतनी अच्छी चल रही है, थो थो थो। ये हीरे जो springboard को मिले हैं, हमने या तो दुनिया के हालात बदल दिए, या ये क्या बोल रहे हैं इनको खुद को पता ही नहीं है, इन्होंने अपना निष्पक्ष मूल्यांकन किया ही नहीं है, इन्होंने कभी दो मिनट निकाल के खुद के बारे में सोचा ही नहीं है कि खुद पढ़ाई कैसी चल रही है। शायद ये थोड़ी बहुत जो पढ़ाई होती है, कोचिंग आना और घर जाना, ये इसी को पढ़ाई मान रहे हैं और यही इनको लग रहा है कि बहुत बड़ा एहसान कर रहे हैं जिंदगी पर, जिंदगी पर कि ये कोचिंग आ रहे हैं और वापस जा रहे हैं। वरना दूसरे लोग तो ऐसे थे जिन्होंने फीस भी दी थी और वो कोचिंग आना ही बंद हो गए। इसलिए ये उनसे अपनी तुलना करके कि पढ़ाई हमारी बहुत अच्छी चल रही, या फिर